बात करने जा रहे हैं ओपन इसपेस सेटबैक डिस्टेंस और फ्लोर एरिया रेश्यो टर्मिलोजी के बारे में साथ ही साथ हम इसमें कुछ और अलग एरिया जो की डिलेटेड टू दा कंस्रक्शन होते हैं आपके बिल्डिंग कंस्रक्शन के लिए उसकरे जाते हैं उनकी बारे में समझेंगे बीच में तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे ओपन एरिया क्या होता है तो प्लॉट पे जो ए सबसे ज्यादा जो हमारा इंपोर्टेंट टर्म है वो होता है सेट बैक डिस्टेंस और बिल्डिंग है जब हम किसी बिल्डिंग को front facing से create करते हैं यानि जो हमारा elevation वाली sides होती है front side जो होती है तो वहां front में road से कुछ margin छोड़ते है that is called your road margins तो frontage margin और open space in the front of the building abouting the road that is called setback और building line यह आपका क्या कहलाता है setback कहलाता है और building line क्यालाता है आप कुछ भी नहीं बना सकते उसके इस तरफ सेट बैक डिस्टेंस या बिल्डिंग लाइन के पहले की तरफ आगे की तरफ जो रोड की फेसिंग उस तरफ क्यों नहीं मना सकते देखिए अगर आप रोड का जो एक जिस पर गाड़ी चल रही है वो आपका क्या कहलाता है कैरीजवे के बाद शोल्डर आता है इसके बाद आपका ड्रनेज लाइन फुट पाथ अगर सहर के अंदर है तो यह जो सारी चीज़ें आती है इसके बाद भी हम कुछ रोड मार्जिन्स छोड़ देते हैं यह कई चीज़ों के लिए होते हैं जैसे स अगर कोई कर्व है या तर्निंग है तो उनके लिए कोई भी बिल्डिंग और काम ना करे किसी भी तरीके का कंस्ट्रक्शन उसके लिए साइड डिस्टेंस के लिए बाधा ना बने इस चीज़ को देखते हुए हम क्या करते हैं रोड मार्जिन्स छोड़ते हैं जो कि आपक सेट बैक डिस्टेंस कहलाते हैं तो परपस आपको समझ में आया कि यह बहुत जरूरी है अप्सलूटी नैसेसरी दा लैंड कंटेंट इन सेट बैक में भी एक्क्वाइड अगर रोड मैंने जैसे कि प्रीविएसली भी बताया कि अगर आपका रोड जो है आज स्टेट इसको मेजर डिस्टिक रोड में करा जा रहा है तो आपके रोड की जो विट है वो बढ़ाई जाएगी सिंगल ने से डबल लेन करा जाएगा तो जिसके लिए आपको रोड मार्जिन की रिक्वाइर्मेंट होगी उस समय आपकी कंस्ट्रुक्शन को ना इतना ज्यादा दूसरा कॉर्नर या जो आपकी कर्स होते हैं उन पर विजिबिलिटी या साइट डिस्टेंस को प्रॉपर रखने के लिए सेफली मूविंग ट्रैफिक आसानी से चल सके जिसमें कोलिजन ना हो कोई गाडियां टकराये ना उनको क्लियर ली हरे चीज विजिबल रहे जिसके लिए हम क्या करते हैं सेट बैक डिस्टेंस को ओ squid करते हैं यह जो आपका open अपन एक है इसके अलावा भी कई ऐसे एरिया होते हैं जो हमें building planning को या building drawing करने से पहले पता होना चाहिए उसकी drafting से पहले हम्यारे पास ओर terms known होनी चाहिए जैसे कि plot area plinth area, built up area carpet area far floor area ratio या इसे दूसरी terminology में FSI floor space index के नाम से भी जाना जाना है What is plot area plot area refers to the area that has boundary such as facing around it तो जो भी कुछ हमारी boundaries के अंदर है या हमारे पूरे के पूरे structure को चारों तरफ से cover करने वाली facing के अंदर आ रहा है fencing के अंदर हम ले रहे हैं that is our plot area वो हमारा क्या होगा plot area होगा कई बार हम कहते हैं कि हमारा 1000 square feet का plot है 800 square feet का plot है 1500 square feet का plot है 42 square feet का plot है तो जो length और width total हमने cover करी है जिसको हमने अपनी boundary के अंदर ले रखा है that is our plot area वो हमारा क्या होगा plot area होगा what is plinth area तो plot area से plinth area कम होगा क्यों कम होगा कि कि आप पूरे plot पे cover construction नहीं करने वाले मतलब चारों तरफ से pack नहीं करने वाले कुछ चज्जा या अगर जैसे आप चज्जा निकाल रहे हैं और side से निकाल रहे हैं किसी side की wall से निकाल रहे हैं मैं road side की बात नहीं कर रहा front edge margin की बात नहीं कर रहा आपके side में किसी और व्यक्ति का घर है और इस तरफ से निकाल रहे हैं तो वो जो window या ventilation के ऊपर आपने चज्जा आपने projection जो आगे की तरफ निकाला हुआ है वो आपकी अपनी boundary के अंदर आएगा जब वो अपनी boundary के अंदर आएगा तो आपको उस तरफ कोई margins छोड़ने पड़ेंगे तो यह जो margins छोड़ेंगे तो plinth इसके कहां होगी अंदर की तरफ होगी तो यह आपका plinth area होगा definition के term में आगर मैं आपसे कहूँ तो plinth area is the area for the cover built up area that is measure at the flow level at any story of building आपकी number of story कितनी भी हो सकती है G plus 2 हो सकती है G plus 3 हो सकती है G plus 10 हो सकती है लेकिन हम कहां बात कर रहे है ground की बात कर रहे है और even the flow level is the basement of the building ठीक है तो यह आपका क्या कहलाएगा यह आपका plinth area कहलाएगा plinth area के बाद अगर हम देखें तो what is built up area और covered area लेकिन plot area हो सकता है आपके पास thousand square feet का हो plinth area हो सकता है यह आपने जो construction करा है वो 600 square feet करा है 500 square feet करा है उसके उपर 400 square feet करा है लेकिन built up area plot area से ज़्यादा हो सकता है क्योंकि आपने उसमें number of story बनाई होंगी G plus 2, G plus 3 duplex बनाया आपने multi story building बनाई है तो यह ज़्यादा भी हो सकता है और plot area के से कम भी हो सकता है बराबर भी हो सकता है तो the plot area minus the area due to open space is known as built up area जो हमने खुली जिगे छोड़ दी है चाहे आपने garden चोड़ी हो parking चोड़ी हो front बरामदा, back बरामदा आपका open space corridor, lobby कोई duct आपने छोड़ा है कोई balcony आपने छोड़ी तो that is not cover in the built up area वो आपके built up area में cover नहीं होगा following areas the limitation of built up area mentioned in the NBC, national building code तो जो NBC हमने पहले देख शुके हैं previous वाले videos में तो वहाँ पे आपको पता है कि आपके पास building का built up area limitation है, आप उतना ही कह सकते हैं ऐसा नहीं कि आप high rise छोटे space में create कर दे what is carpet area, carpet area क्या होता है net usable area within building to calculate carpet area deduct the following areas from the plinth area plinth area में से कुछ चीज़ें अगर हम minus करने, तो बचा हुआ area आपका carpet area कहलाता है यह जो मैंने कुछ चीज़ें कहा ही यह क्या होंगी, किन कुछ चीज़ों की हम बात कर रहे हैं, जैसे आपका passage है, corridor है, porch है, lobby है lift के लिए आपने कोई space छोड़ दखा है water close at, bathroom का जो area है thickness of wall दिवालों की thickness जो है, आपकी 9 inch wall है, एक इंट की दिवाल है, आदे इंट की दिवाल है, thickness of wall vertical shaft for drainage यह जो हमने space छोड़ दखे हैं duct कोई छोड़ दखा है तो वो आपका carpet area में नहीं आएगा तो मान लीजे, अगर आप carpet area निकालना चाहते हैं तो आपका 1000 square feet का कोई plot है जिस पर आपने plinth area construction कर रखा है, मान लीजे for example 500 square feet अब उस 500 square feet में सारी जिगे पर room नहीं बना होगा hall नहीं बना होगा कुछ ऐसी जिगे जैसे के washroom कुछ ऐसी जिगे जैसे के आपकी porch, corridor lift वाला section तो यहाँ पर आप carpet नहीं डालते हैं तो यह area minus होता है अच्छा मान लीजे अगर हम किसी एक room के carpet area की बात करें 10 by 10 का room है यानि कि 100 square feet का room है तो हम including wall thickness देवाल की मोटाई जोड़के इसको 10 by 10 कर रहे है 10 feet by 10 feet तो अब यह जो 10 by 10 का है इसमें देवाल की मोटाई भी जोड़ी हुई है तो अगर हम इसका carpet area निकालेंगे न तो deduction of wall होगा और अगर उसमें कोई पहले से ही हमने concrete की slab cast करीगा अगर कोई हमने वहाँ पे almira cast कर रही है तो उसका area भी deduction होगा उसके बाद जो area बचेगा that is your carpet area वो आपके किस चीज के अंदर आएगा carpet area के अंदर आएगा तो बहुत सारी चीज़ें जो आपको carpet area से minus करके देख नहीं floor area ratio सीरा सीरा question भी बन सकता है किसी भी exam के अंदर what is floor area ratio और floor space index FSI short term होता है floor space index का और इसे FAR के नाम से भी सबसे ज़्यादा पूछा जाता है आपको common word मिलेगा FAR लिखा हुगा पूरा floor area ratio लिखकर नहीं देंगे तो the floor area ratio is the total floor area inclusive of the all the floor to the area on which the building stand is known as floor space index और floor area ratio तो अगर मैं इसको एक formula के term में आपको बता हूँ for example floor area ratio FAR या FSI तो total cover area of all the floor 1, 2, 3, G+, हमने 3 बनाया है जितने भी हमने G+, construction करा है तो number of floor का जितना भी total area हो रहा है वो total area divided by plot area आपका plot area fix है अगर अगर मन लीजिए आप 25 by 40 square feet के 25 by 40 feet के plot पे कोई construction कर रहे है एक हजार square feet के plot पे तो thousand square feet वो आपका fix हो गया है लेकिन number of floors में जितना area cover करा है हो सकता है जितना जितना है कि ground floor पे आपने 500 बनाया हो परस्ट पर 500 बनाया हो फृस्ट पर 200 और उपर staircase का सिर्फ all अगर आपने बनाया है 80 square feet में तो इन सब को total कर देने के बाद जो हमारे पास area आ रहा है तो that is called floor area ratio एक example के दौर पर और हम इसे समझ लेते है if the total area of building across two floor is 300 square meter कोई building है जिसके हम दोनों floor का total area अगर हम जोल ले तो हमारे पास 300 square meter आता है और अगर हम उसके plot area की बात करें तो total plot area is equals to 200 square meter तो floor area ratio कितना निकल के आएगा हमारे पास total all the floor का area 300 था तो 300 divided by 200 is equals to 1.5 तो हमारा 1.5 का floor area ratio निकल आएगा तो ये कुछ important terms है जो पूछी जा सकती है या आपको समझनी चाहिए किसी building की planning को करने के पहले drafting को करने के पहले जिसमें आपको different types of area चाहे वो carpet area हो plinth area हो plot area हो आपका built up area हो super built up area हो floor area ratio हो FAR हो या FSI floor space index हो ये सारी चीज़े जाननी बहुत जरूरी है open area setback distance जो road margins आप छोड़के किसी construction को करेंगे तो ये सब चीज़ें आपकी cover होती है जिसकी मदद से आप आगे जाके क्या कर पाएंगे बिल्डिंग प्लानिंग को आराम से समझ पाएंगे और आराम से डिजाइन कर पाएंगे तो आइ होप के ये clear होगा thank you so much कर दो आए होगा तो ये जिसमानिघ मत मस्झ मतई होगे जए होगे कर दो होगे टाराम से पाएंगे जो आए होगे फिर सकता हो ये जए है जो हागे वे वे जाए होगे